हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। और न्यूमेरिकल क्वेश्चन का भी सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों। और ये जो अलग से प्लेलिस्ट रहेगा important question, only important question का एक अलग से प्लेलिस्ट बना है, जो कि बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए ये चीज़ मैं आपको करा रहा हूँ। तो चलिए आज हम चार पांच क्वेश्चन कराएंगे, इससे अधिक भी हो सकता है। जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन यदि हम करा रहे हैं तो उसे आप लोगों को अच्छे तरीके से तैयार करना है। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है आज का, एक इलेक्ट्रॉन 100 वोल्ट तक त्वरित किया जाता है, इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो सबसे पहले मैं आपसे यदि कहूं कि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, तो यदि इलेक्ट्रॉन पर आवेश की बात की जाए तो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है एक दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस उन्नीस कूलाम। ये एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश है बच्चों, क्या है? एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश है। अब इसकी गतिज ऊर्जा निकालनी है, तो गतिज ऊर्जा निकालने के लिए ई वी फार्मूला होता है, जिसमें V बराबर दे के रखा है 100 वोल्ट। कितना दे के रखा है? 100 वोल्ट। कोई दिक्कत तो नहीं आता। अब क्या निकालना है? गतिज ऊर्जा। क्या निकालना है बच्चों? गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा जिसका फार्मूला है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये लो, ठीक है। तो आपका इलेक्ट्रॉन कितना, एक दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस उन्नीस, और ये आपका 100 हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं कह दूं गतिज ऊर्जा ये जूल के रूप में है, ठीक, ये लो। अब यदि मैं कह दूं इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट के रूप में लिखो, तो भाई एक इलेक्ट्रॉन पर इतना आवेश है, तो यदि इलेक्ट्रॉन वोल्ट के रूप में लिखूं तो 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर हो जाएगा। बस यही आंसर है गतिज ऊर्जा। बस इतना ही छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसा मत सोचिए कि क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ऐसे ही छोटा क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा और आपसे बनना भी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, 4000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य वाले फोटान की ऊर्जा जूल में ज्ञात कीजिए, ठीक है। 4000 एंगस्ट्रॉम देके रखा है, इसका हमको वैल्यू निकालना है बच्चों, किसके रूप में? जूल के रूप में, ठीक। चलिए, तो यदि मैं कह दूं कि भाई ऊर्जा का मात्रक जूल है, हल करता हूं, ऊर्जा का मात्रक तरंगदैर्ध्य जिसमें हो तो ई बराबर ये जो ऊर्जा का फार्मूला है एच न्यू होता है, सही है, कोई दिक्कत तो नहीं। और यदि मैं आपसे कह दूं कि एच प्लांक नियतांक है, इसका मान होता है छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौंतीस एंगस्ट्रॉन, एंगस्ट्रॉन नहीं होगा, चौंतीस होता है इतना सेंटीमीटर के रूप में। और भैया ये जो न्यू का मान है वो सी अपान लेमडा के बराबर होता है, ठीक। अब आपसे यदि कह दिया जाए ये छह दशमलव छह है गुणे दस घाते माइनस चौंतीस है, सी प्रकाश का वेग है जिसका मान होता है नौ गुणे दस घाते आठ।
मीटर पर सेकेंड होता है। और ये जो तरंगदैर्ध्य है, ये देखो जरा, ये आपका है चार हजार एंगस्ट्रॉन। यदि इसको आप मीटर में बदलोगे तो गुणे दस घाते माइनस दस, तो ये मीटर में बदल जाएगा, क्योंकि मीटर में हम बदल रहे हैं ना, माइनस में मीटर में। अब देखो कैलकुलेट करो, नौ यहाँ से आप करो, ठीक है, नौ का छः से नौ छक्का कितना होता है, नौ पना पैंतालीस, नौ छक्का चौवन की चार हासिल पाँच, नौ छक्का चौवन, चौवन बच्चों, और पाँच कितना हो जाएगा, ये उनसठ हो जाएगा, दशमलव एक अंक के पहले गुणे दस के घात कितना है, चौंतीस है बच्चों। चौंतीस में यदि हम यहाँ पर देखो ये माइनस है, ऊपर जाकर प्लस हो जाएगा, सिंपल है, तो माइनस चौंतीस हो जाएगा, ठीक है, और ये प्लस में आठ और ये माइनस है जाके प्लस में दस, ऐसा करता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सकेगा और आसानी से आप समझ सकोगे। ये चार हज़ार है तो चार हज़ार। अब देखो कैलकुलेट कर दो आप, तो ये आपका आ जाएगा fifty nine point four into, यहाँ से दस घटाओगे चौबीस और आठ घटा दो तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, यही ना होगा। देख लो जरा एक बार फिर से कैलकुलेट कर लो तो सोलह आएगा भाई, ये अठारह हो जाएगा, अठारह में ये चौंतीस माइनस में है तो वो आपका दस घाते कितना हो जाएगा, माइनस सोलह। अब ये चार गुणे, इसको यदि देखा जाए तो तीन जीरो है, नहीं दस घाते तीन है। देखो इसको कैलकुलेट करो बच्चों, तीन ऊपर जाएगा दस घाते माइनस उन्नीस हो जाएगा, और इसको आप डिवाइड करो चार से तो चार एक कम चार कितना आएगा, तीन त्रकाई है भाई। अच्छा यहाँ पे गलत कर दिया मैंने ना, यहाँ पे तीन गुणे दस घाते आठ होता है, वही तो मैं सोचा यार गलत कहाँ से हो रहा है। और छत्रिक अठारह हो जाता है यहाँ पे, और छत्रिक अठारह, अठारह एक उन्नीस, वही तो मैं कहा भैया कहाँ से गलत आ रहा है। चार का भाग दोगे तो चार चौको सोलह, ठीक है, तीन बचेगा और चार नहीं है छत्तीस, इतना आंसर आ जाएगा। ये लो भाई इसका आंसर हो गया, ये जूल के रूप में आंसर आ गया, ठीक, ये चीज़ है। क्वेश्चन था चार हजार एंगस्ट्रॉन था, ये तरंगदैर्ध्य दे के रखा था, इसके ऊर्जा को फोटान की ऊर्जा एच न्यू के बराबर होता है, याद रखिएगा जो फोटान की ऊर्जा है एच न्यू के बराबर होता है बच्चों, जिसका हमने वैल्यू पुट कर दिया और आंसर ला दिया। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखेंगे, एक धातु का कार्यफलन देके रखा है, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के लिए देहली आवृत्ति ज्ञात कीजिए। कार्यफलन है 0.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। कार्यफलन को किससे दर्शाते हैं बच्चों, फाई से दर्शाते हैं, ठीक है। हल करते हैं अपन, हल चलो इस बार इसके इससे करते हैं। फाई बराबर देके रखा है 0.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये फाई का मान देके रखा है। यदि इसको मैं जूल में बदलना चाहूं तो जूल में बदलने के लिए बस एक इलेक्ट्रॉन पर जितना आवेश होता है उसका आप मल्टीप्लाई कर दो, एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस जूल, क्योंकि जब हम जूल को इसमें बदलते हैं तो इसका भाग देते हैं, ठीक है, और जब हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलते हैं तो इसका गुणा कर रहे हैं।
अब आपसे कह दिया जाए कि एच का मान, तो अभी आपने देखा था छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस कितना था, चौंतीस, ठीक है, और ये था जूल सेकेंड, जूल सेकेंड। क्या बोला है, आवृत्ति निकालना है। तो चूंकि ये जो कार्यफलन होता है एक प्रकार से ऊर्जा है, चूंकि जो आपका कार्यफलन है एक प्रकार से ऊर्जा है, ऊर्जा जो एच न्यू के बराबर होता है, इसलिए आवृत्ति बराबर आपसे कह दिया जाए तो फाई अपान एच ये वैल्यू हो जाएगा। फाई का मान कितना है, zero point one into one point six into ten to power minus nineteen, ठीक, divide by six point six into ten to power minus कितना हो जाएगा, थर्टी फोर। मल्टीप्लाई कर दो इसको तो जीरो पॉइंट वन सिक्स आ जाएगा, और यहाँ पे दस घाते माइनस उन्नीस है, ये माइनस ऊपर जाएगा प्लस हो जाएगा, दस घाते चौंतीस हो जाएगा, डिवाइड बाय सिक्स पॉइंट सिक्स। अब देखिएगा थोड़ा सा, यहाँ पे आप घटा दो, उन्नीस घटा दो चौंतीस में, तो उन्नीस दूना अड़तीस होता है, तो कितना बचेगा, तो लगभग पंद्रह बचेगा, है ना, ऐसे ही ना बचेगा, पंद्रह दूना तीस, तीस चार चौंतीस, पंद्रह बचेगा। तो zero point one six divide by six point six into ten to power कितना बचेगा बच्चों, माइनस पंद्रह बचेगा। एक काम करते हैं, अभी इससे भाग ही नहीं जा रहा है, दशमलव हटाते हैं, जैसे सोलह बटा हम छाछठ करते हैं तो नीचे दशमलव के बाद एक अंक था, ऊपर दशमलव के बाद दो अंक था, तो दो जीरो बढ़ा दे, और दस घात कितना है माइनस पंद्रह, तो पंद्रह, जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, और दस ऊपर जाकर यदि मैं भाई साहब एक काम करता हूं कि अभी तो कट ही नहीं रहा है, इसको काटना है, थोड़ा आसान बनाना है, और फिलहाल यहाँ पर देखा जाए तो ये प्लस में होगा, ये प्लस में होगा, क्यों, क्योंकि प्लस संख्या ज़्यादा बड़ा है, तो एक जीरो से एक जीरो काट दो तो यहाँ पर बचेगा दस घाते कितना बचेगा, चौदह बचेगा, और अब एक जीरो और बढ़ा दो चौदह से तो दस घाते तेरह बचेगा, और अब छः छठ का भाग चला जाएगा तो दुक्के से जाएगा, है ना, छः छठ दूना एक सौ बीस, फिर भाई चौके से जाएगा। ये आपका आ चुका है हर्टेज में, आवृत्ति का मात्रक हर्टेज होता है। ये आंसर आ गया है, आंसर आ गया भाई साहब। एक धातु का कार्यफलन ए 0.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट था, तो हमें प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के लिए देहली आवृत्ति निकालनी थी, जो कि सिंपल तरीके से निकाल लिया। ऐसे ही क्वेश्चन और आएंगे तो बनेगा कि नहीं बनेगा, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनना चाहिए।
तो चलिए भाई अगला क्वेश्चन सॉल्व भी कर दीजिए, आप लोग ही करिए। यहाँ पर क्वेश्चन देखो, six point zero into ten to power fourteen hertz आवृत्ति है, एक वर्णी प्रकाश किसी लेजर द्वारा उत्पन्न किया जाता है, तो प्रकाश के फोटान की ऊर्जा निकालिए। सबसे पहले हल करते समय ये एक चीज याद रखिएगा कि आपके पास आवृत्ति दे के रखा है mu six point zero into ten to power minus, minus है, माइनस में दिया है हर्टेज, ठीक है, माइनस वैसे माइनस में नहीं है यार, ये प्लस में है तो प्लस में ही रखो, ठीक है, चौदह हर्टेज प्लस में तो प्लस रखो, ठीक है। वह एच का मान, भाई फोटान की ऊर्जा एच नहीं होता तो एच बराबर आपको पता होना चाहिए six point six into ten to power minus thirty four joule second, ये आपका एच का मान है। तो हमें ऊर्जा निकालनी है, ई बराबर कितना होता है एच न्यू, तो एच का मान कितना है छः दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस चौंतीस, और भाई न्यू इसका मान कितना है छः दशमलव जीरो गुणे दस घाते चौदह, बराबर कितना आएगा इसका आप मल्टीप्लाई करें, छः छः छत्तीस, छः छः छत्तीस, छत्तीस तीन कितना होता है अड़तीस, ऐसे ही होता है ना, अड़तीस होता है, ठीक है, कितना होगा भाई छः छः छत्तीस और छत्तीस और छः छः छत्तीस, छत्तीस तीन उनतालीस, वही तो मैं सोचा गड़बड़ आ रहा है, है ना। चौदह घटाओगे दस घाते कितना आएगा, दस घाते माइनस बीस आ जाएगा। एक दशमलव इधर खिसकाओ, दशमलव यदि इधर खिसकाएँगे मतलब दशमलव यदि इधर खिसकाएँगे मतलब किसका भाग दे रहे हैं दस का, तो जब दस का भाग देंगे तो एक और जीरो ऊपर जाएगा, दस घाते माइनस इक्कीस हो जाएगा, यही चीज़ तो है, ठीक। तो ये जूल आ गया। यार ये तो बहुत ही सिंपल था, ऐसे क्वेश्चन तो कोई भी कर लेगा। हाँ भाई तो आता है, ऐसा मत सोचना कि ऐसे क्वेश्चन है, बिल्कुल ऐसे ही छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप लोग फिर नहीं कर पाते हैं, जिसको अच्छे तरीके से सीख लिया करो ताकि आपको दिक्कत ना हो सके बच्चों। अगला प्रश्न आपके लिए, ठीक है, चलो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसे आप लोग करेंगे, बहुत ही सिंपल है। एल्यूमिनियम का कार्यफलन देके रखा है, फाई का मान देके रखा है चार दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यदि इसको जूल में बदलना चाहो तो चार दशमलव दो गुणे एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस, ये जूल में बदल गया, पहली बात। अब बच्चों यदि मैं h का मान आपसे पूछूँ तो h का मान छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौंतीस जूल सेकेंड है, ठीक। यदि मैं आपसे कह दूँ c बराबर प्रकाश का वेग होता है तीन गुणे दस घाते आठ मीटर पर सेकेंड, इतना सब जरूरत पड़ेगा क्योंकि तरंग दैर्ध्य निकालना है।
अब आपसे यदि पूछा जाए कार्य फलन जो कि एच न्यू के बराबर होता है और जो न्यू का मान होता है सी अपान लेमडा के बराबर होता है, तो मैं यदि इससे कह दूं लेमडा बराबर बताओ तो आप कहोगे एच सी रहने दो अपान फाई कार्य फलन। अब बस कुछ नहीं करना, इनकी वैल्यू पुट कर दो। एच का मान कितना है आपके पास, छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौंतीस। सी का मान कितना होता है, तीन गुणे दस घाते आठ मीटर पर सेकेंड डिवाइड बाय चार दशमलव दो गुणे एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस। आगे कैलकुलेट करने से पहले इसका मल्टीप्लाई करते हैं, छह त्रिक अठारह, उसे कट रहा है, यहां से कट रहा है तीन एक कम तीन, ठीक है, तीन एक कम तीन, तीन चौको बारह, ये कट गया बढ़िया सिंपल तरीके से। फिर दो से कटेगा जीरो पॉइंट सेवन और थ्री पॉइंट थ्री आ जाएगा। अभी जितना कट रहा है हम काट देते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। तीन दशमलव तीन डिवाइड बाय सोलह सत्ते एक सौ बारह और दशमलव कितने अंक, एक दो, तो दो अंक के पहले लगा दिए। यहाँ भाई चौंतीस में यदि आठ घटा दो तो कितना बचेगा बच्चों, छब्बीस, दस घाते माइनस छब्बीस, ये माइनस ऊपर जाके प्लस हो जाएगा दस घाते उन्नीस, बाकी डिवाइड बाय जो भी है इधर है ऑलरेडी, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो उन्नीस और छब्बीस तो बचेगा सात, है ना, यहाँ पे तीन तीन रहने दो और एक एक दो रहने दो, दशमलव हटाएंगे तो ऊपर दो जीरो बढ़ेगा, दशमलव हटाएंगे तो नीचे एक जीरो बढ़ेगा। यदि छब्बीस में उन्नीस घट जाएगा तो दस घाते माइनस सात बचेगा, एक जीरो से जीरो काट दो। अब आप यहाँ पे जीरो बढ़ा दो तो तीन सौ तीस बटा एक सौ बारह गुणे दस घाते माइनस सात निकल कर आ रहा है। ठीक, अब इसको आप डिवाइड करोगे तो एक सौ बारह का जब हम भाग, भाग करेंगे दुक्के से जाएगा, है ना, दो से जाएगा बच्चों तो एक सौ बारह दूना दो सौ चौबीस आएगा, फिर लगभग नौ से जाएगा तो नौ, फिर आपका हो जाएगा चार छः गुणे दस घाते माइनस सात मीटर। अब मैं आपसे कह दूं कि इसको पूरा इतना ही पूरा बना दूं, इतना ही आंसर आ जाएगा, ये मीटर में आएगा, किसमें आएगा, मीटर में आएगा। लेकिन यदि मैं कह दूं कि तीन दशमलव यहां से लगा दूं, यदि मैं उनतालीस सॉरी उनतीस और छियालीस रहने दूं तो तीन अंक के बाद दशमलव लगाऊंगा तो तीन जीरो और बढ़ जाएगा, दस घाते माइनस दस। ऐसा इसलिए क्योंकि ये मीटर में है और यदि मैं इस एंगस्ट्रॉम में बदलना चाहूँ तो भाई ये जब एंगस्ट्रॉम को मीटर में बदलते हैं दस घाते माइनस दस का गुणा करते हैं, और यदि दस घाते माइनस दस का इसमें भाग दे दें तो ये एंगस्ट्रॉम में बदल जाएगा। ठीक है, ये एंगस्ट्रॉम में आंसर आ गया। ठीक, ये आपका तरंग दैर्ध्य आ गया। तो ऐसे क्वेश्चन I hope आप लोग भी कर लोगे। यदि क्वेश्चन आता है तो बच्चों बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ऐसे क्वेश्चन आपको करना ही करना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन छोटा सा क्वेश्चन है, इसे आप लोग कर लीजिए।
बोले एक एक क्वेश्चन छोटा छोटा पूरा कंप्लीट करा दोगे। तरंग दैर्ध्य देके रखा बच्चों, तरंग दैर्ध्य लेमडा बराबर देके रखा है कितना, दस घाते सॉरी पांच हजार एंगस्ट्रॉम। यदि इसको मीटर में बदलना चाहो एंगस्ट्रॉम को, तो अभी मैंने कहा दस घाते माइनस दस का गुणा करते हैं तो मीटर में बदल जाता है, और इसमें यदि भाग देंगे तो एंगस्ट्रॉम में बदल, एक दूसरे के व्युत्क्रम होता है। एच का मान आपको पता है कितना होता है, छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौंतीस जूल सेकेंड होता है। ठीक, अब बच्चों क्या बोला है, संवेग, संवेग डी ब्रॉगली समीकरण से एच अपान लेमडा, एच का मान है छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौंतीस डिवाइड बाय पांच हजार गुणे दस घाते माइनस दस। अब देखो जरा, छह दशमलव छह तो रहने दो, दस घाते चौंतीस रहने दो, ये ऊपर जाके प्लस में हो जाएगा, दस घाते दस, माइनस था तो प्लस में हो जाएगा, और ये तीन जीरो ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, डिवाइड बाय पाँच। कैलकुलेट कर दो यार, पाँच एक कम पाँच, दशमलव लगा दो, पाँच तीन पंद्रह, फिर बचेगा एक, पाँच दूना दस, ये इतना आएगा। और यहाँ से कैलकुलेट करो, दस घटाओगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, गलत नहीं करना भैया, गलत नहीं करना, तो आपका चौंतीस तीन सैंतीस, दस घटा दो सत्ताईस आ जाएगा। ऐसे ही तो आ रहा है, ठीक है, यही तो आंसर है। संवेग, संवेग का मात्रा क्या हो जाएगा, किलोग्राम मीटर पर सेकंड बच्चों, ये आपका आंसर आ गया। देखो छोटा सा प्रश्न था, मैं सोचा करा ही देता हूं, बढ़ना चाहिए, ठीक है। I hope बच्चों इतना क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे, और इससे बाहर क्वेश्चन आएगा नहीं, आएगा तो सिमिलर ऐसे ही कुछ क्वेश्चन मिलते जुलते आपसे पूछे जाएंगे। न्यूमेरिकल क्वेश्चन से आप लोगों को डर भी लगता है, लेकिन यार करेंगे तो बिल्कुल सिंपल तरीके से हो जाएगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करें, और आप लोगों का जैसा रिस्पॉन्स रहेगा, आप लोगों का यदि अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा तो आपके लिए निश्चित ही अच्छा ही वीडियो आएगा। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।